हेलो दोस्तों, Examguru यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम अंकुश। इसमें दोस्तों हम बात करेंगे एकल नागरिकता के बारे में, Single Citizenship क्या होती है। दोस्तों आपको पता होगा हर आदमी की हर देश में एक नागरिकता होती है। जिनकी नागरिकता नहीं होती उनको हम स्टेटलेस बोलते हैं, यानी कि जो व्यक्ति किसी देश का नहीं होता। नागरिकता जो है हमें अधिकार देती है। जिस भी देश की, जिस व्यक्ति के पास नागरिकता होगी उस देश में जो अधिकार होते हैं वो एक व्यक्ति को मिलते हैं। एकल नागरिकता में व्यक्ति के पास केवल एक देश या फिर एक राज्य की नागरिकता होती है, वह एक ही समय में दो देशों की नागरिकता नहीं रखता। यानी कि कुछ देश ऐसे होते हैं, बहुत से देश जो केवल एक नागरिकता देते हैं एक बंदे को। मतलब अगर आप भारत की नागरिकता लेते हैं तो आप किसी दूसरे देश की नागरिकता उसी समय नहीं ले सकते, आपको पहले भारत की नागरिकता छोड़नी होगी। ठीक है, तो भारत में प्रत्येक व्यक्ति को एक ही नागरिकता प्राप्त है, चाहे वह किसी भी राज्य का क्यों ना हो। हाँ, हमारे पास जो है राज्य के हिसाब से नागरिकता नहीं है, आप केवल भारत के नागरिक होने चाहिए, तो आप कहीं पर भी रह सकते हैं, आपको प्रत्येक अधिकार हर राज्य में मिलेंगे जो एक भारतीय नागरिक को मिलते हैं। किसी भारतीय नागरिक के लिए भारत के किसी विशेष क्षेत्र से संबंधी कोई बाध्यता नहीं होती है। ठीक है, आपके पास पूरी फ्रीडम होती है भारत में कहीं पर भी रहने की, कुछ भी खरीदने की। ठीक है, वो आपको मिलती है भारतीय नागरिकता के आधार पर। लेकिन अगर आपके कुछ ऐसे देश हैं जैसे अमेरिका, वहाँ पर दो नागरिकता लेनी पड़ती है, एक तो स्टेट की नागरिकता लेनी पड़ती है और एक जो है देश की नागरिकता लेनी पड़ती है। लेकिन भारत में जो है एकल नागरिकता का प्रावधान है, और ये हमने कहाँ से लिया है, ब्रिटेन से। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.